हेलो एवरिवन आज की इस वीडियो में मैं आपको एक एसा प्लांट बताने वाला हूँ जिसके बारे में मैं खुद नहीं जानता कि वो कौन सा प्लांट है जो मेरी बालकनी में ग्रो कर रहा है तो चलो मैं वो उस प्लांट के बारे में बताता हूँ तो दोस्तो यह मेरी बालकनी में कैसे ग्रो कर रहा है उसका रिजन में अभी बता रहा हूँ जब मैंने पेटुनया प्लांट की सीडलिंग लगाई थी तब इस प्लांट का सीड भी पेटुनया के सीड के साथ था समय के साथ साथ पेटुनया प्लांट भी ग्रोग करने लगा और ये भी उसी की साथ ग्रोग करने लगा मेरे जितने भी पेटुने प्लांट है मेरी बालकनी में वो सभी एक तरह के ग्रोग कर रहा है बाकी ये एकी प्लांट है जो अलग तरह के ग्रोग कर रहा है और आप इसकी पत्यों को देखोंगे तो काफी हेवी है और काफी कड़क भी है इसके नीचे के लिवस एक चम्मत जैसे है अगर ये पेटुने प्लांट होता तो उसी की तरह ग्रो करता लेकिन इससे लगाए हुए 6 माईना हो गया ना कि उसमें फ्लावरिंग होई ना ये जो भी पत्य है एक चमच जैसा लगता है और उसकी जो स्टैम है बीच वाली वो काफी बड़ी है और आम पेटुने प्लांट की स्टैम से काफी अलग तरीके की है और आप इसके सेप को देखोगे तो इसा लगएगा कि कमल का पूल कैसा होता है कैसे उसके पकड़िया एसी होती है इसी तरह से ये इसकी भी पकड़िया एसी है और मैं जस्ट एक्सामपल बता रहा हूँ और ये प्लांट काफी अलग तरीके से ग्रो कर रहा था इसलिए मैंने इसको फेका नहीं उसको ग्रो करने दिया ताकि मैं देखना चाहता हूँ कि अगर इसमें फ्लावरिंग लेकिन कुछ डिफरंट ही है अगर ये पेटوनया की अलग वेराइट है तो आप जरूर मुझे कमेंट करके बताये कि है कौनसा प्लांट है पेटूनया की कौनसी वेराइट है क्योंकि इसका सीड भी पेटूनया प्लांट यई सीड के साथ ही आया था अगर आपको ये जरूर करें